नमस्कार, मैं जहांगिर आलम, आप देखने कोल फिल्म मिलर हर पल आपके साथ दीवाली जिस कावर्ष्टरी में मैं उपस्तित सभी लेगी काफो, मैं मुस्कार भी अभी नंदन करती हूँ तो इनि मां सवस्वती की बंधना देखने से करते हुए कारकरन की सफलता की कामना करती हूँ या कुंदेंदू तुशार हार धबला, या शुब प्रस्त्रावरिता, या वीना वर्डंड मंडत करा, या शुब प्रस्ता वजैब या शुब प्रस्तावर मंडत क्या व्यीट कर iต. अब मैं संस्था की संस्थापक और आज की कारिकरम के मुख्य अतेदी, जांगिर आलमसर को महशपोर आने का आगरा करती हूँ. वे मज़बर आए और अपने सब्दों से हमारा उच्छा वदन करें। इन दियों से दूर हो जाते हैं। इसलिए आज का कारिक्रम रखा गया ताकि देश की सुपर्शिन्थ लेकिकाओं की परस्तुति से हमारा दियों का तहवा का उमंद आभी दोगना हो जाएगा। आज की कारिक्रम की शपलता की कामना करते हुए हम अपनी वानी को यहीं समाप्त करते हैं। और एक बार दिर से उपस्तित तमाम लेकिकाओं को मेरा अभी नंदम। धन्य मत्यूं। अब कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए हैं। परसित लेकिकाओं से आगरा करती हुँ कि वो मजपल आए और अपनी पंक्तियों से हम सभी का ज्यान वदन करें। तो सबसे पहले मैं बुलाना चाहूंगी हिमाशल परदेश की प्रिति सर्माजी को। नमस्कार मैं प्रिति शर्माजी नाला कड़ी मजपल पर देशे। दिपावली की हादिक शुब काम नए बठाई। दिपावली के इस शुब अफसर पर आपके समक्ष एक रचन प्रस्त करने जारे हुँ। इस दिपावली एक संकल्प। इस दिपावली चलाकर एक दिया विश्वास का मानव सभ्यता में विजयूद खोश चगाना है। हम हैं भारत की महान संतान। करोना से टूटी अर्थ व्यवस्ता को फिर से मजबूत बनाना है। करोना से टूटी अर्थ व्यवस्ता को फिर से मजबूत बनाना है। जलाकर दूसरा दिया प्रेम का आपसी भाईचारा लाना है। धर्म की आड़ लेकर लड़ाने वालों को मूत और जवाब दे जाना है। जलाकर तीसरा दिया देश हित में लगे असंख्य जनों के प्रती किर्टग्य हो जाना है। अपने देश के सैनिकों और किसानों के लिए दूआ में हाथ उठाना है। जलाकर चोथा दिया बुराई से लड़ने के लिए अवाज उठाना है। ये कैसा समाज दे रहे हैं। जीवंतरास्थी का अंत भीबाना है। जलाकर पांचवादिया गुद्रत का उपकार मनाना है। बहुत गलतिया कर चुके हम गुद्रत के साथ अब समस्त भूले सुधारते जाना है। जलाकर चटा दिया स्वच भारत का मान बढ़ाना है। गंदगी को आसपास से ही नहीं, गंदी सोच को भी साफ कर जाना है। जलाकर सात्वादिया सत्यपत अपनाना है। भ्रष्टाचार अनैतिकता समास से तभी निकलेगी, पहले अपने भीतर का रावन मार की राना है। जलाकर आठ्वादिया अपनी अमर सभ्यता का ध्यान कर जाना है। विदेशी भीड का हिस्सा होने से अच्छा, सबदेशी संसकार अपनाना है। जलाकर नुवादिया संकट के इस काल में जीवन को संकट मुक्त कर बनाना है। जरूरतों के हिसाब से हो जिन्दगी, हर जिन्दगी को जीवन में खुश हाल बनाना है। हर जिन्दगी को जीवन में खुश हाल बनाना है। आतम नेधर भारत बनाना है। जैहिं जै भारत दिपावली की हार्दिक शुपकामनाई बढ़ाई धन्यवाद। नमेशकार मेलाईत पांडे दिल्ली से आप सभी का सीएफम परिवार में हार्दिक स्वागत है। आप सभी को दिवाली की हार्दिक सुपकामनाई इस प्लक्षमी एक छोटी सी कवीत प्रस्तुत है। जिसका चेश है के दिपावली खुश्य का तेहाद। आओ खुश्यो भरी दिवाली मनाई। मुर्जाते चहरों में मुस्कराहट वापस लाएं। बना कुमार की माटी को स्वण आओ हम सब दिवाली दिवाली मनाएं। रंगो की रंगोली बना घर आगन महकाएं। चलो इस बार दे हम खोदी सजाएं। मिलजुन बनाएं तोरण हार हर्याली घर वापस लाएं। इस बार दिवाली अपने संग दूसरों की भी रंगीन मनाएं। खील बतासी और फुलजडी हर बच्चे को मिल पाएं। मा लक्षिमी किर्पा करो हर देली में रौनक चाएं। प्रेम विश्वास का ये पर हर अंतर मन को चूँ जाएं। कर्ति मिल को दूर ये दिवाली दीब मही हो जाएं। धनिवाद। नमश्कार मित्रों। मैं भोपाल से रश्मी मिश्रा। आपके सामने प्रिस्तूत हूँ अपना एक गीत लेकर। किन्तो इसके पहले मैं। मैं। सी एफ हैम राइटर्स एससे एसन मंच का आभार व्यक्त करती हूँ। आदर निये। जहांगीर आलमसर का तहे दिल से सुक्रियादा करती हूँ। कि उन्होंने हमें अभी व्यक्ति के लिए एक अच्छा मंच प्रदान किया है। और आप सभी को दीपवली की अग्रिम्प सुप कामनाय देती हूँ। आज मेरा ये जो कीत है। ये छट पर्व को लेकर है, मैंने अपने गीत में एक सास की बहु के लिए जो भावनाय होती हैं, जो दुआएं होती हैं, वो संजो कर लाई हूँ। उमीद करती हूँ कि आपको ये मेरा गीत अवस्पसंद आएगा। जीब तेरो सजना बहुनी, जीब मेरो ललना पावे उमर हजार। जीब तेरो सजना बहुनी, जीब मेरो ललना पावे उमर हजार। माई गंगा में जाओं जाके, डुब की लगाओं मांगू अचरा पसार। माई गंगा में जाओं जाके, डुब की लगाओं मांगू अचरा पसार। खन के तेरो कंग ना जिल मिल, दम के तेरी बिंदिया रहे अमर सुहार। जीब तेरो सचना बहुनी, जीब मेरो ललना पावे उमर हजार। साजे सबेरे सूरज, देबे को मनाओं नित, अरखे चड़ाओं मांगू अचरा पसार। साजे सबेरे सूरज, देबे को मनाओं नित, अरखे चड़ाओं मांगू अचरा पसार। कभी छाए ना अधेरा रहे, खुशियों का डेरा महके, तेरा घर दौार बहुनी, जीब तेरो सचना बहुनी, जीब मेरो ललना पावे उमर हजार। साजे सकारे नित, दीपे जलाओं तेरी, खैरे मनाओं मांगू अचरा पसार। साजे सकारे नित, दीपे जलाओं तेरी, खैरे मनाओं मांगू अचरा पसार। गोदी में खेले तेरे, ननहा सा ललनवा मेरा, राज कुमार। जीब तेरो सचना पहुनी, जीब मेरो ललना पावे उमर हजार। पावे उमर हजार। नमस्कार, मैं नमर्थातिवार, महास्वासी जी के वनना करती हूं और आलम सरकोजा। मन्च प्रिजाने तो धन्यवाद ग्यापित करती हूं। मैं आप सेपी जेश्वासियों को स्री एफ्यम लेखा मन्च के दरब से दीपों के तेवार दिपावली के हादिक शुब कामना प्रदान करती हूं। मैं अपनी स्वासित करता आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। इसका सीश्वा के दिपावली काते हूं। रगुष्री राम जी के आने से मन प्रफुलित हो जाता है। और इस भव स्वागत में उन परिवार रम जाता है। चाहे घर की सफाई हो या खरदारी की बारी आई हो न जाने क्यों। इसे करने में मन सजा हर शाता है। इस भव स्वागत में पूर्ण परिवार रम जाता है। दीपों की प्यारी पंक्ति हो जारर की रिमजिल जुर्मुटो या सब्तिरंगी जिश मन को पुल्कित कर जाता है। और इस भव स्वागत में पूर्ण परिवार रम जाता है। भव मंदिर में सुसजित लक्ष्मी माता हूँ, साथ में गर्पत बपा हूँ, इस पावन दर्शन से मन मयूर बन जाता है। और इस भव स्वागत में पूर्ण परिवार रम जाता है। और इस भव स्वागत में परिवार रम जाता है। ज्यान का भी भंडार है, मा की महमा अपार है। इस दिव दिवस पर ज्यान भी बढ़ता जाता है। और इस भव स्वागत में पूर्ण परिवार रम जाता है। रव श्री राम जी के आने से मन रफुलित हो जाता है। और इस भव स्वागत में। ये जहांगीर आलम सर, कोल फिर मिरर की पूरी टीम और सभी लेखी काउं को, आप सभी को मेरी तरफ से दिपावली की शुखामना है, मेरा नाम है डॉक्टर मीरी भाटी आर्टिस्ट, 17 साल पहले, आज ही के दिन 14 नमंबर दिपावली के दिन ही, मैंने अपनी मम्मी को खोया उन्हीं के लिए मैं कुछ पंतियां आप सभी के साथ साजय कर दे हूँ, मा तू हर जगे है, मेरी कविता का नाम है मा तू हर जगे है, मा तू हर जगे है, मेरे भगवान के मंदिर में, मेरी मंदिर की घंटियों में, मेरी यादों में, मेरी एहसासों में, मेरी विडिया के मेरे करवाजौत की करवे में, मेरे माथे के सिंदूर में, मेरे दीबावनी के दिये में, मेरे देवियों के शूद में, माथू हर जगे है, माथू हर जगे है। रसोई में, रसोई के डबू में, मसालों में, लोही की कड़ाई में मातू हर जगे है साडियों में, फॉल में, गोटे पत्ती में, लहगों के सितारों में मातू हर जगे है कुशन कबर में, तकीय के गिलाफ में, परहाई में, चादर की फैबरिक मेंटिंग में मात उहर जगे है अचार की खुशू में, पापड की सौंदी सौंदी महट में, दूद की केतली में मात उहर जगे है मात उहर जगे है गार्डन में, गार्डन की क्यारी में, गुलाब की फूलों में, गमलों में, मनी प्लांट की बेल में, मात उहर जगे है मात उहर जगे है मेरे दीपावली के दिये में, मेरी बेवियों के शोग में, मेरी बेटी के रूप में, मात उहर जगे है और मैं शμαने परतिय।बिता में बाग ले पारी होस्टुछी। जासा कि आप लूज जानती है, कि आज जानतेरस है। और प्तर दिपावद्वली है। मेरी चोटी सा कवीता दिपावद्वली पे मैंने कैस्ग किया है। और आप सभी जनों को.. सभी बेहनों को सादर नमस्कार, बड़ों को सादर नमन और छोटों को प्यार, मैं आपके सामने अपनी कविता पेस करने जा रहे हूँ, जिसका सिर्सक है, दिपावली, दीपों से सजी दिपावली, आई फिर से खुसियों की सवगात लाई, आजाओं दोस्तों, फिर से मंगल दिप से आंगन को सजाए, हर अंधेरे को उजाले से रौसन करे, मन के अंधेरे को पी, मंगल दिप से रौसन करे, रहना जाएं अंधेरा, कहीं घर का कोई सुना कोना, घर के कोने के साथ साथ, मन के कोने में भी दीप जगमगाए, सूर्थ चमकता है एक दिन के लिए, मुंबती की रौसनी एक घंटे के लिए, माचिस की रौसनी एक पल के लिए, मगर मन के दिए की रौसनी की चमक जिंदगी बर दिपावली की तरह जगमागाती रहे, ये तो हुई दिपावली की कविता, इसके साथ मैं एक दर्द भरी कविता पेस कर रही हूँ, छोटी ही है, किरपया करके आप लोग मेरी कविता सुनें और मेरा प्रोसाहन बढ़ाएं ताकि मैं इसी तरह से आगे बढ़ सकते हूँ, बिना आपके प्रोसाहन के मैं आगे बढ ने सकती है, आप सब बेहनों का सईयोग रहा तो मैं आगे बढ़ू दी, और सहाथ साथ जागी, सर को भी धन्यवाद देना चाहती हूँ, इनों ने एक ऐसा प्रेटफॉर्म तयार किया ज़र हम अपनी कविता पेस कर सकते हैं, मेरी कविता का सिरसक है दर्द, मेरी हसी हर द कमवक्त आखे हुनर न सीख पाई, उसने फिर मेरे दर्द की दिखादी गहराई, लोग कहते हैं मैं हस्ती बहुत हूँ, और मैं ठग गई दर्द चुपाते चुपाते, तरस आता है मुझे अपनी मासूम सी पलकों पे, जब भींग कर करती हैं, अब रोया नहीं जाता, बच्पन में जहां हस लेते थे, जहां चाहा रो लेते थे, और अब हसने को तमीद चाहिए, और आसूर को तनाई, लोग जल उटते हैं मेरी हसी पर, मैंने दर्द की नुमाइस नहीं की, यू तो हर दिल में दर्द नया होता है, बस बया करने का अंदाज जुदा होता है, बस बया करने का अंदाज जुदा होता है, कुछ लोग आखों से दर्द बहा लेते हैं, और किसी की हसी में भी दर्द छुपा होता है, किसी के साथ मैं अपनी कविता यहां पर समाप्त कर रही हूं, आप सभी को मेरा साधर रमस्कार, मैं नूर फातिमा खातुन नूरी, जिला कुशिनगर से मंच CFM राइटर्स एसोसियेशन के समस्त सदस्यों का स्वागत वन्द अभिनादन करती हूं, और मैं अपनी स्वारचित कविता प्रस्तूत करती हूं, जिसका शिर्षक है दीपावली, मन के अंधेरे को मिटा लेना, दीवाली में ग्यान का दीप जला लेना, करना पूजा अर्चना लगन से, हो सके तो निकाल देना इरिश्या मन से, मान अवता रूपी कली खिला लेना, मन के अंधेरे को मिटा लेना, थोड़े देर के लिए दिये सा चल जाना, मुह माया से छड़भर निकल जाना, आत्मा को पर्मात्मा से मिला लेना, मन के अंधेरे को मिटा लेना, दीवाली में ग्यान का दीप जला लेना, मर्यादा पुरुशोत्तम राम का त्याग याद करना, अपनों की जिम्मेदारियों से खुद को ना आजाद करना, देशवासियों की सारी बला लेना, दीवाली में ग्यान का दीप जला लेना, पर्यावरण पर एक बार सोचना, धुआधार पटाखे अब ना फोड़ना, इस बात पर ध्यान टिका लेना, दीवाली में ग्यान का दीप जला लेना, मन के अंधेरे को मिटा लेना, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं प्रीब कोरी सेंगर आगरा से, सबसे पहले तो मैं, CFM Writers Association के, जो आदाड़ी जहांगीर सर है, जिनोंने यह पटल हमें प्रदान किया, जिनकी वज़े से ही आज हम इस किलाए हैं, और आपकी सम्मुख प्रस्तुत करने जा रहे हैं, तो वो सर की ही देन है, इसलिए उनसर का बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत बंदन, अभिरंदन, साथ ही मेरी जो शुर्तागण है, उनका भी मैं बहुत आभार वेक्ट करती हूं, अभिरंदन करती हूं, उनका भी स्वागत करती हूं, और मेरी ये जो कविता है दीपोथ सबसे संबन्दी थी जिसका स्रजन मैंने आज कुछ समय पूर भीवेने किया है मैं अपनी प्रांग दिया आप लोगों के सम्मुक रख रही हूं इस कविता का शीर्षक है दीप जलाएं हम आओ दीप जलाएं हम कहीं धरापर रहे नाधीरा हर जगे रहे खुश्यों का वसीरा सारे गम भुलाएं हम आओ दीप जलाएं हम मन के सारे द्विश पुलाकर मन के सारे द्विश पुलाकर हिल्मिल सबको गले लगाकर मन के सारे द्विश पुलाकर हिल्मिल सबको गले लगाकर मन का मेल भुलाएं हम आओ गले लगाएं हम आओ दीप जलाएं हम आओ दीप जलाएं हम जिस घर में देखें कहन अधेरा जैसा ये लॉक्टान का पीरिट चला था उस सब्सक्राइब क्या हुआ कि बहुत से घरों में आर्थिक तंगी से वो घर गुजर रही है और अभी भी जो पूरी तरह से सक्षम होना चाह रहे थी उसे इसाब से नहीं हो पा रही है तो उनी के लिए ये मेरी पंक्तियां हैं कि जिस घर में देखें कहन अधेरा दीप जलाकर करें उजेरा उस घर में खुशियां लाएं हम आओ दीप जलाएं हम मिट्टी के दिये जलाने हैं जैसा कि हम लोग अपना मन करने के लिए कोशिश करते हैं चायना मिट्ची जो को खरील लाते हैं मंबत्यों को खरील लाते हैं कोशिश ये करें कि मिट्टी के दिये जलाएं जो गरीब लोग हैं तमहनित करती हैं, प्रयास करती हैं, कोशिश करती हैं और मिट्टी के दिये जलात बनाते हैं तो हम भी ये कोशिश करें कि उनकी दिवाली बहुत अच्छी जाए और उन मिट्टी के दिये जलानी हैं, पटाके नहीं चलानी हैं, मिट्टी के दिये जलानी है प्रदूशर से धरा बचाना है प्रदूशर से धरा बचाएं हम आउदीप चलाएं हम आउदीप चलाएं हम आउदीप चलाएं हम आउदीप चलाएं हम इनी पंगतियों के साथ आप सभी का बहुत-बहुत-बहुत आभार करती हूं बहुत-बहुत आभार सागत यहीं पर बेरी पंतिया समापती है